नमस्कार जैहिन दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूटीब चैनल Important MCQ by Sandeep में तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं लिए लिए थर्ड समेस्टर की तयारी कर रहे हैं और इसी के अंतरगत आज हम मैट का मॉडल पेपर नंबर 16 लेकर आएं इससे पहले हम 15 मॉडल पेपर आपको दे चुके हैं मैट के अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखें मॉडल पेपर के तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा आप वहाँ से जाकर उन वीडियो को जरूर देखिए ताकि मैट की सारी प्रॉबलम आपकी सौल हो जाएं और आपके जादा से जादा नंबर आ सके हमारा जो टार्गेट है वो 25 में 25 नंबर लाने का कि कोई भी टॉपिक आपसे अच्छूता ना रहे ऐसा कोई भी टॉपिक ना बचे जो आपको आता ना हो तो एक एक टॉपिक आपको आता हो और उससे संबन्दित सभी प्रश्ण भी आपको आते हो तो दोस्तो इसी कड़ी में आज हम पढ़ेंगे मैट का मॉडल पेपर नंबर 16 यहाँ पर मैट का मॉडल पेपर नंबर 16 सुरू करने से पहले हम आपको पिछले मॉडल पेपर 15 मॉडल पेपर 15 का जो विशेश प्रस्ण था उसका उत्तर बताना चाहेंगे पिछले model paper का जो विशेश प्रस्था, बड़ी firm और व्यापारियों द्वारा खोले गए खाते हैं, बड़ी firm और व्यापारियों द्वारा कौन से खाते खोले जाते हैं, तो वो है आपका चालू खाता, चालू खाता, इसलिए बड़ी firm और व्यापारी खोलते हैं, क्योंकि इसमें कोई limitation नहीं होती है आप जितना मर्जी चाहें उतना पैसा डाल सकते हैं जितनी बार चाहें उतनी बार डाल सकते हैं निकाल सकते हैं ठीक है इसमें कोई भी limit नहीं होती है इसलिए जो बड़ी फर्म और व्यापारी होते हैं वो चालू खाता का इस्तेमाल करते हैं तो चलिए दूस्टे शुरू करते हैं आज का मायत का मॉडल वेपर नंबर 16 अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लिजए क्योंकि ऐसे ही मॉडल वेपर में अपलोड कर रहा हूं अगर आपने चैनल सब्सक्राइब न दिमाग अगर लगाएंगे तो आपको इसका उत्तर मिल जाएगा यहां पर जो बचत खाता है उस पर ब्याज मिलता है लेकिन सबसे कम ब्याज मिलता है चालू खाता पर बिल्कुल भी नहीं मिलता आवरती जमा खाते पर भी ब्याज मिलता है बचत खाते से अधिक ब्याज मिलता है लेकिन जो इस्थाई जमा खाता होता है यानि जो fixed deposit होता है यानि FD FD पर सबसे ज़्यादा ब्याज मिलता तो यहाँ पर जो सही उत्तर होगा option number D अगला है समुच्चे कि अवधारडा सर प्रथम किस गड़ी तक गयने दी इसका सीधा उत्तर आपको अगर आता है तो नीचे comment में बताए देखे जितने भी बहुवी कल्पी प्रश्न है इन सभी के उत्तर भी आप हमें नीचे comment में बताया करिए हमारे उत्तर बताने से पहले आप इसका उत्तर नीचे comment कर दिया अगर आपको आता है क्योंकि मैं तो थोड़ा पढ़ने में टाइम लगाता हूं थोड़ा बताने में टाइम लगाता हूं फिर बाद में इसका उत्तर बताता हूं इसलिए आप अगर आता है आपको तो इसका सीधा उत्तर आप हमें क्या सही उत्तर है? नीचे कॉमेंट में जल्दी से बता दीजिए. किसान विकास पत्र में लगाई गई राशी दो गुनी कब होती है, ऐसा होता कि आपके पास मान चलिए 10,000 की धनराशी है, तो आप 10,000 की धनराशी से किसान विकास पत्र खरीद सकते हैं. डाग घर में आप वहाँ बात कीजिए कि मुझे किसान विकास पत्र खरीदना है आप से वो पैसे लेंगे और आपको किसान विकास पत्र दे देंगे तो वो किसान विकास पत्र में जो राशी लगाई जाती है जितने का आपने किसान विकास पत्र खरीदा है वो कितने वर्षों में 2 गुना हो जता है 10 वर्षों में 2 गुना हो जता है अगला प्रसन है, प्रसेंख्याथ 4 कमरे के फर्ट का छेतरफल 48 मीटर स्कॉयर है इसकी उचाई 2 मीटर है तो कमरे का आयतन आप बताईए नीचे comment में पताईए अगर इसका उत्तर आपको आता है कमरे का first का छेतरफल तो first का छेतरफल क्या होगा लंबाई गुड़े चोड़ाई होगा इसका छेतरफल और कमरे की first का आयतन वो कितना होगा तो कमरे की first का आयतन होगा लंबाई गुर्य चोड़ाई गुड़े उचाई यह इसका आयतन हो गया तो आप यह देखिए कि जो चेत्रफल है वो है लंबाई गुड़े चोड़ाई तो लंबाई गुड़े चोड़ाई का आपको पहले से ही दे रखा कि यह 48 मीटर स्कुयर है लास्ट में आपको उचाई अलग से दे रखी है कि दो मीटर है तो आप आयतन आसानी से निकाल सकते हैं लंबाई गुड़े चोड़ाई पहले से ही दे रखी है 48 और उचाई आपको अलग से दे रखी है 2 तो 48 गुड़े 2 आप कर लेंगे तो आजाएगा 96 अब यहाँ पर या तो मीटर क्यूब कह लें या फिर इसको कह सकते हैं लोग घन मीटर ठीक है ये दोनों सही है घन मीटर कह लें या फिर हम कह दें कि मीटर क्यूब तो यहाँ पर जो मीटर क्यूब है 96 मीटर क्यूब इसका सही उत्तर है अगला प्रशन है माधिका सूत्र यानि समांतर दिखास उत्तर आपको मालूम है सिग्मा एफ एक्स अपॉन सिग्मा एफ तो option number C इसका सही उत्तर होगा उम्मिद करता हूँ यह 5 प्रश्णों के उत्तर आपने नीचे comment में बताये होंगे अगर आपको आता है बढ़ते हैं अगले प्रश्ण की तरब अपन B का गुडात्मक प्रश्णों लिखना है तो हम क्या करते हैं नीचे का उपर और उपर का नीचे तो यह हो जाता है B बटे A इसी तरह यहाँ पर लिखा है 10 की पावर माइनस 2 का गुडात्मक प्रश्णों लिखना तो यह आप देख सकते हैं कि दस की power 2 का गुडात्मक प्रतिलूम क्या होगा ये आपका एक बटे दस की power minus 2 ऑगया ठीक है ये आपका आगे एक बटे दस की power 2 अब थोड़ा जो power 2 जो meanus में लगा हुआ है ये कुछ अच्छा नहीं लग रहा है ये अगार आत्मक से लग रहा है, तो हमें इसको प्लस में करना पड़ेगा, यह प्लस में कैसे होगा, आपको मालूम है, प्लस में करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, उपर का नीचे और नीचे का उपर, तो वही हमने क्या किया है, एक को हमने नीचे कर दिया, दस को उपर कर दिया और जो आपकी पावर में माइनस थी वो पावर प्लस में हो गई यही हम जब उपर होता है पावर माइनस में तब भी हम यही करते हैं उपर का नीचे कर देते हैं और नीचे का उपर अगर हम यह लिख दें कि 10 की पावर माइनस दो इसको प्लस में करो 10 की पावर माइ और वो प्लस में हो जाएगा जो मैंने यहां पर किया हुआ यह सकते हैं अब की पावर 4, 3 की पावर माइनस 5, 3 की पावर 6, गुड़े 3 की पावर 2, सम में देखिए, base value 3 है, ठीक है, सम में जो आधार संख्या है, वो समान है, अब बीच में देखिए कहे का निसान है, गुड़े का, जब गुड़े का निसान है तो घाते क्या हो जाएंगी जुड़ जाएंगी आधार संख्या समान हो और बीच में गुड़े का निसान लगा हो तो जो घात होती है वो जुड़ जाती है अब देखे ज़िए चार है माइनस का पाँच है प्लस का छे है प्लस का दो है अब लखेगा जब जोडेंगे उसको लिखेंगे माइनस ही ठीक है तो इसको हम solve कर लेते हैं 4, 6, 10, 12 और 12 में 5 माइनस करेंगे तो आएगा 7 ये आप देख सकते हैं 3 की power आगया 7 और 3 की power 7 होता है 2187 ठीक है चले आगे देखते हैं अगला प्रश्ण प्रश्ण संख्या 8 24, X, 12, 16 समान उपात में हो तो X का मान ग्याद करो समान उपात का तो हमने आपको बताया था कि इसका क्या formula होता है बाह पदों का गुड़न फल बराबर मध्य पदों का गुड़न फल मतलब 24 गुड़े 16 बराबर X गुड़े 12 ठीक है कैसे करते हैं इसको देख लीजाए यह आप देख सकते हैं 24 अनुपात X समान उपात 12 16 तो यहाँ पर X और 12 का गुड़न फल किया गया है 24 और 16 का गुड़न फल किया गया है तो यह 12 इधर multiply में है जब बराबर के उस तरफ जाएगा तो आ जाएगा divide में तो यहाँ पर यह divide में आ गया 12 दूना 24 तो 2 इंटू 16 हो जाएगा 2 इंटू 16 हो गया तो यह हो गया 16 दूना 32 तो X की जो value आ गई वो आपके आ गई 32 प्रस्ण संख्या 9 है माइनस 64 का अंडर क्यूब रूट 729 का अंडर क्यूब रूट अब इसका मान निकालिए पूरे का बीच में लगा है गुड़े का निसान अब यह आपको मालूम है 64 किसका cube होता है 64 होता है 4 का cube 739 किसका cube होता है वो होता है 9 का तो यहाँ पर एक चीज़ देखने वाली है कि यह लगा है minus का 64 तो जो हम minus 4 into minus 4 into minus 4 करते हैं तब जाकर हमें प्राप्त होता है minus का 64 तो minus 64 का cube root कितना होगा minus 4 जैसा कि आप यह देख पार है 64, minus 64 का जो cube root है वो minus 4 है 739 का जो cube root है वो है 9 तो minus 4 into 9 हो जाएगा आपका minus का 36 9 चोको 36 होता है और निसान लग जाएगा minus का प्रसन संख्या 10 किसी घनाब में कोर कितनी होती है और सीर्स कितनी होती है तो आपको मैंने बताया था कोर कोर ऐसे लिखते है न तो इसको आप भोल जाएए अब देखे कितना बच रहा है 12 बच रहा है तो कोर कितनी होती है 12 और सीर्स कितने होते हैं सीर्स ऐसे लिखते है न तो इसको थोड़ा ऐसे मिला दीजे कितना होगे 8 सीर्स घनाब में कोर होंगे 12 और सीर्स होंगे 8 प्रसन के 11 देखिए 5,6,8,10,12 का समांतर माद निकालो समांतर माद का क्या फार्मूला होता है आंकडो का योगफल बटे आंकडो क्या समांतर माद का फार्मूला लगा दिया 5,6,8,10,12 को जोड़ दिया बटे कर दिया 5 क्योंकि ये कितने 1,2,3,4,5 5 है तो नीचे 5 से भाग दे दिया इसको तो 41 बटे 5 आ गया उत्तर आया 8.2 ठीक है इन सभी को जोड़ लिया आ गया 41 41 बटे 5 कर दिया पाज से भाग दे दिया 41 को तो हो गया 8.2 बढ़ते हैं लगूत तरी प्रश्णों की तरब जो की दो नंबर के आते हैं बारवा प्रश्ण है 3 बटे 4 की पावर माइनस 2 डिवाइड बाए 2 बटे 3 की पावर माइनस 4 इसको आप सरल कीजिए तो यह आप देख सकते हमें क्या करना होता है सबसे पहले हम देखेंगे यह पावर लगी माइनस में सबसे पहले तो हम पावर जो माइनस में लगी उसको प्लस में कर लेते हैं प्लस में होगा कैसे जिसकी पावर लगी है यानि बटे 3 और आपकी जो power minus में थी वो plus में हो गई वही same to same यहां किया गया है उपर था दो बटे 3 हमने नीचे कर दिया 3 बटे 2 और जो आपकी power minus में 4 थी वो देखे प्लस में 4 हो गई इतना कर लिया अब इतना करने के बाद आप इसको solve कर लिजे 4 की पावर 2 होता है 16 3 की पावर 2 होता है 9 3 की पावर 4 होता है 81 2 की पावर 4 होता है 16 यह आपने solve कर लिया अब आप देखिए 2 भिन्नों का भाग हो रहा है तो हमने आपको पहले भी बिताया है इस भाग को आप multiply में convert कर लीजे multiply में जब हम convert करेंगे तो जो बाद वाली संख्या होती है वो उपर नीचे हो जाती है यानि 81 बटे 16 है तो यह हो जाएगी 16 बटे 81 तो यह 16 बटे 9 गुडे 16 बटे 81 हो गई अब आप इसको solve कर दीजे 16 का 16 से गुड़ा 9 का 81 से गुड़ा तो उत्तर आपके सामने आ गया 256 बटे 729 उम्मीद करता हूँ आसानी से ये प्रश्ण आपके समझ में आया होगा ध्यान से आप इसको एक बार और देख लीजे बढ़ते हैं अगले प्रश्ण की तरफ प्रश्ण संख्या 13 आसान सा सवाल है 800 का 8 प्रतिसत वार्सिक ब्याज दर से दो वर्स का चक्रविद्धी ब्याज ग्याद करो यहाँ पर फिर से वही करना है सबसे पहले हम लोग चक्रवर्दी मिश्रधन का फार्मूला लगा कर चक्रवर्दी मिश्रधन ये अग्याद कर लेंगे उसके बाद हमारे पाब मिश्रधन आ जाएगा यह हो जाएगा 4, 2, 8 और 100 को जब 4 से भाग देंगे तो आएगा 25 तो यह हो जाएगा 2 बटे 25 यह आप देख सकते हैं यहाँपर 2 बटे 25 हो गया है 1 पलस 2 बटे 25 इसको solve किया 1 पलस 2 बटे 25 को solve करेंगे तो आएगा 27 बटे 25 जहाँ पर एक को जोड़ना होता है वहाँ solve करना बहुत आसान होता है क्या करते हैं सिर्फ और सिर्फ इस 25 का एक में गुड़ा कर दीजिए 25 से कम 25 अब 25 में 2 जोड़ दीजिए 25 दो 27 तो 27 बटे 25 हो गया वही यहाँ पर किया गया है 27 बटे 25 की पावर 2 है यह आपका आजाएगा 32 तो उपर हो जाएगा 32 गुड़े 27 गुड़े 27 बटे 25 यह आप देख सकते हैं 32 गुड़े 27 गुड़े 27 यह आपके 23,328 बटे 25 इसको solve किया तो आया 933.12 अब चकवधी मिश्र धना में मिल गया ब्याज आसानी से निकाल सकते हैं मिश्र धन में मूल धन घटा देंगे तो 933.12 में 800 जो मूल धन ता वो घटा दे तो ब्याज आपके सामने आ गया 133 रुपए 12 पैसे कितना आसान है यह आप देख सकते हैं इसमें कुछ भी कठी नहीं है बहुत ही आसान है अब फिर से एक बार देख सकते हैं पूरा प्रश्ट पहले इसमें क्या किया गया चक्रवर्धी मिश्र धन का फॉर्मूला लगा दिया गया उसके बाद मिश्र धन हमारे पास निकल के सामने आ गया फिर हमने क्या किया उसके बाद हमने मिश्धन में मूलधन घटा दिया, हमारे पास चक्रवर्धी ब्या जा गिया, आसान सा है, चले आगे देखते हैं एकला प्रस्ट, प्रस्ट संख्या 14 है, कमरे की लंबाई वा चौडाई वा उंचाई, क्रमशा 9, 3 वा 5 मीटर है, चारो दिवारों का छेतरफ बहुत आसा सा कोश्चन है, चारो दिवारों का छेतरफल ला फर्मुला लगा दिजे, 2 ब्रैकेट के अंदर, L प्लस B इंटू H, इसका फर्मुला लगा कर आप इसको आसानी से कर सकते हैं, दो तीन लाइन का प्रस्ट हैं, देख सकते हैं, आप कमरे की चारो दिवारों का लगा दिया, उसके बाद क्या लंबाई है, क्या चोडाई है, क्या उंचाई है, वो रख दीजे, लंबाई है 9, चोडाई है 3, और उंचाई है 5, इसको आप रख दीजे, सीधा इसको सॉल कर दीजे, 9, 3 हो जाएगा 12, और 2, 12, 12, 5, 120, 120 मीटर स्को आइर, इसका आसानी से आ आप याद रखिए ये पूछे जाने की पूरी-पूरी संभावना है ठीक है इसको आप याद कर लिजिए फार्मूला और सीधा-सीधा लंबाई चोड़ाई उचाई उठा के रख दीजिए आपका उत्तर आ जाएगा प्रसे संभिया 15 है 4x²-13x-12 इसमें क्या करना है 4x-3 से भाग देना है ये आप देख सकते हैं कि 4x-3 है यहाँ लिखा 4x²-13x-12 यहाँ पर हमें solve करने के लिए सबसे पहले में क्या करना पड़ था यहाँ देखे किता है 4x और इधर का पहला देखे क्या है 4x² तो हम 4 का कितना गुड़ा करें कि 4 आजाए 4 का गुड़ा हम 1 से कर दें तो 4 ही मिल जाएगा तो 1 की कोई value नहीं इसको हटा दीजिए अब x का कितना गुड़ा कर दें जो x² आजाए अब x में हम कितना गुड़ा कर दें जो हमें x² प्राप्त हो जाए तो x में x का गुड़ा कर दें तो हमे x square ग्याद मिल जाएगा, तो यहाँ पर हमने क्या किया, x से देखे, गुड़ा कर दीजे, इसको पूरे का, x का जब हम 4x में गुड़ा करेंगे, तो आएगा 4x square, अब इसी x का हम माइनस 3 में गुड़ा करेंगे, तो आएगा माइनस 3x, अब क्या करेंगे हम, इसको solve कर इसके नीचे के सबसे पहले चिन बदल लीजे यहां पर था plus तो इसको minus कर दिया यहां था minus इसको plus कर दिया अब आप दिखते हुए यहां 4x square plus का है यहां 4x square minus का है तो दोनों कट जाएंगे यहां है minus का 13x यहां है plus का 3x तो आपस में घटेंगे यह तो क्या होगा 10x आएगा वो भी आएगा minus का minus का क्यों आएगा क्यों कि 13x और 3x में बड़ा कौन है बड़ा है 13x तो 13x बड़ा है तो उसी का sign लगेगा यहां पर उसका sign हमने minus लगा दिया अगली संख है minus 12 है वो उतार लिया अब आप देख सकते हैं कि 4x है और यहां 10x है अब 4 के पहाड़े में 10 तो आएगा नहीं तो हम क्या करेंगे उससे थोड़ा कम ले लेंगे 4,2,8 ले लेंगे 4,3,12 करेंगे तो ज़्यादा हो जाएगा 4,2,8 ले लिया तो यहां पर ले लते हैं minus का 2 हमने लिया तो minus 2 जब 4x में गुड़ा करेंगे तो आएगा minus का 8x minus का 8x अब इसी minus 2 का minus 3 में तो तिया 6 और माइनस माइनस को गुड़ा होता है प्लस हो जाता तो यह देखे प्लस का 6 आ गया अब फिर से वही करेंगे नीचे के चिन बदलेंगे चिन हमने यहाँ पर बदल लिये तो देखे माइनस 8x था यह हो गया प्लस का 8x प्लस का 6 अब इसको सॉल कर लीजे माइनस 10 8x प्लस 8x तो यह आएगा 2x घट के आएगा चिन लगेगा बढ़ेगा माइनस का 2 यहाँ पर देखे माइनस 12 है और यहाँ माइनस 6 दोनों माइनस के हैं जुड़ जाएंगे माइनस का हो जाएगा 18 तो यह आपका जो भाग फल है वो आया x-2 और जो आपका सेश फल है वो आपका आया माइनस 2x माइनस 18 आसान सा प्रेशन था कुछ ज्यादा खास नहीं करना था केवल आप जब भी स्टार्टिंग कीजिए जब भी आप भाग दे रहें तो बस आप इसका पहला देखिए और इसका पहला देखिए दोनों को कंपेर कर लीजे बाद वाला कुछ भी है उससे कोई मतलब नहीं वो एक एक स्टेप आप करते जाएंगे सब सॉल होता जाएगा जब भी आप भाग देने की स्टार्टिंग करेंगे तो पहला ये देखिए और पहला ये देखिए ठीक है पहला पहला देख लिजे और उसमें ये देख लिजे कितने से गुड़ा क करने पर यह पूरा पूरा कट रहा है आपने यह पता लगा लिए तो समझ लिए पूरा कोश्चन आसानी से सॉल्व होता चला जाएगा प्रसल संख्या 16 है समानतर माध्ध निकालो यहां पर पद दे रखें बारंबारता दे रखें इसको कैसे सॉल्व करते हैं आपको मालूम यहां पर कोश्चन में दो कॉलम दे रखें हमें यहां पर तीन कॉलम बनाने हैं यह आप देखें हमने यहां पर पद बारंबारता और एफेक्स तीन कॉलम बना दिये पहले में पांच था और दूसरे में चार तो इन दोनों का गुड़ा करके जो नया कॉलम है उसमें गु जोड़ कर दीजे और f x का आप नीचे जोड़ लिख दीजे ये देखे इसका जोड़ आया 30 इसका जोड़ आया 31 ठीक है ये नीचे यहां पर लिखा हुआ है अब समांतरमादिका फार्मरा लगा दीजे सिग्मा fx अपॉन सिग्मा एफ अभी एक नमबर में बहुवी कल्पी में पूछा गया था समांतरमादिका सूत्र यही था सिग्मा fx अपॉन सिग्मा f तो सिग्मा fx सिग्मा का क्या मतलब होता है सिग्मा का मतलब होता है योग फल तो सिग्मा fx हो गया आपका 331 और सिग्मा f हो गया 30 यह आपका आगया इसको solve कर लिजे 30 से भाग दे देंग कोई दिक्का थो तो भी आप नीचे कमेंट में जरूर पताईएगा बढ़ते हैं वरत्त के प्रश्ण की तरफ सत्रा नंबर ओ वरत्त का केंद्र है जीवा A C जीवा A B के बराबर है मतलब यह जो A C है यह जीवा सुरी यह A नहीं होना चाहिए जीवा है तो यह C B है यह इसके बराबर है जीवा A C जीवा C B के बराबर क्योंकि A B तो यह आपका व्यास हो गया व्यास नहीं है यहाँ पर जीवा है वो C B है C B यह कह सकते हैं B C यह C B जो भी है जीवा A C बराबर है जीवा C B के ठीक है अब यहाँ पर angle C, A, B ग्याद करना है अब देखने में हो सकता है कटिन लगे लेकिन बहुत ही आसान है अब आप ये तो जानते हैं कि कोई समध्य बाहू त्रिभूज होता है तो उनके आमने सामने की code आपस में बराबर होंगे जैसे आप देख सकते हैं कि जो A, C के सामने कौन सा code है A, C के सामने code है angle B और जो आपका ये C, B है ठीक है C, B के सामने कौन सा code है angle A तो आप ये मान के चलिए ये जो आपका angle A है और ये angle B ये दोनों बराबर हैं ये आपको एक point पता चल गया और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो है ये जो व्यास है A, B ये व्रत्त को दो बराबर हिस्सों में बाट रहें मतलब आधा व्रत्त उपर हो गया और आधा व्रत्त नीचे हो गया और आपको एक चीज और मालूम होनी चीए कि अर्ध व्रत्त में बना code sum code होता है तो ये जो code है ये sum code है और sum code कितना होता है 90 degree का code होता है ये आपको मालूम है ठीक है ये 90 का हो गया और ये और ये बराबर है ठीक है अगर हम angle A को X माल ले angle A को X माल ले तो angle B भी कितना होगा एक्स होगा क्योंकि दोनों बराबर है और एंगल C हमें पता है कि 90 है ठीक है आप यहाँ पर हमें क्या करना है आपको ये भी मालूम है कि तीनों कोड़ों का योग कितना होता है 180 होता है तो इन तीनों को जोड़ दिया तो 180 आ जाएगा क्योंकि त्रिभोज के अंता कोड़ों का योग 180 होता है एक एंगल है 90 क्योंकि ये अर्धवरत्य पर बना हुआ कोड़ है तो ये 90 हो गया अब एंगल A और एंगल B दोनों बराबर है अगर हम एंगल A को X माल लें तो एंगल B भी X होगा क्योंकि दोनों बराबर है क्योंकि ऐ बराबर होंगे सीधी सी बात है अगर ये वरत्त के अंदर ना भी होता मान चलिए कोई अलग त्रिभुज होता और इसकी दो भुजाएं बराबर होती तो इसके सामने वाले ये कोड और इसके सामने वाला ये कोड ये दोनों बराबर होते हैं ठीक है अगर दो भुजा बराब और यह जो 90 है यह बराबर के उस तरफ चला जाएगा तो इधर आपका प्लस में है उधर चला जाएगा हो जाएगा माइनस में तो 180 माइनस 90 तो यह आजाएगा 2x बराबर 90 क्योंकि 180 में जम 90 घटाएंगे तो 90 आएगा ठीक है यह आगे 2x बराबर 90 ठीक है 2x बराबर 90 तो इधर 2 को उस तरफ ले जाएंगे तो 2 इधर multiply में हैं इधर जाएगा तो हो जाएगा divide में तो 90 बटे 2 हो जाएगा इसका उत्तर आएगा 45 जो angle A होगा वो होगा 45 ठीक है और जब angle A 45 है तो angle B भी 45 होगा ठीक है और angle जो C है वो तो अर्ध वरत में बना हुआ है यह तो आपको पता ही है कि यह 90 है अब तीनों को जोड़ लीजे देख लीजे 180 आ रहा है कि नहीं 45, 45, 90 और 90 और 90 180 तीनों का योग 180 आ गया तो आप देख सकते हैं पूछा गया था angle CAB angle CAB है 45 आसानी से समझ में आ गया होगा कोई दिक्कत की बात नहीं है अगला प्रस्ण देखते हैं मानक रूप में लिखो अब आपके सामने चार प्रस्ण दे रखे हैं मानक रूप में लिखने के लिए हमने इसलिए लिए हैं कि आपको अच्छे से समझ में आ जाए कि मानक रूप कैसे लिखते हैं इसको कैसे हम मानक रूप में लिखेंगे मानक रूप में हम कैसे लिखते हैं तो हमने देखिए यहाँ पर दो लिखा, पॉइंट लगाया, पाँच चार लिखा, ठीक है, यह हमने लिख दिया, अब हमने दसमलो को पहुचा दिया दो के बाद, अब हम लगाएंगे गुडा, और दस की पावर हम कितना लगाए, सबसे main point तो यहाँ पर यह है, दसमलो तो हर कोई खिसका लेगा, लेकिन यहाँ पर पावर कितनी लगाएं, आप यह देखें, दसमलो राइट साइड जा रहा है, मतलब दसमलो दाइं ओर जा रहा है, यहाँ पर देखें, यह दसमलो इधर था, तो यहाँ पर minus की power लग जाती है ठीक है यह आप याद रखेगा power जो होगी वो minus में लगेगी अगर दसमलो दाइं और भागेगा दूसरा प्रस्ण करके देखते हैं और ज्यादा clear होगा minus, sorry, 0.357 इसमें कैसे करेंगे यह जो दसमलो है पहले अंक के बाद लगा देंगे तो पहला अंक है तीन तीन के बाद हमने लगा दिया तीन दसमलो पाँच साथ गुड़े अब दस की power हम कितनी लगाएं आप देखे यह दाइं तरफ भाग रहा है न दसमलो तो जब दाइं तरफ भागेगा तो power हमेसा minus में होगी और कितने अंक बाद गया है दसमलो तो यह गया है एक अंक के बाद देखे किवल तीन ही के बाद तो चला गया है तो जब एक अंक के बाद गया तो minus का एक लगा दिया तो तीन दसमलो 5.7 की power इंटू 10 की power minus 1 ये देखे लिखा हुआ है साफ साफ चले अगला प्रश्ण करके देखते हैं तो और ज्यादा क्लियर होगा 4176.2 इसको हमें मानक रूप में लिखना है देखे इसको हम कैसे लिखेंगे वही पहले अंक के बाद लगा देंगे 4 के बाद लग जाएगा 4.176.2 यह हमने लिख दिया अब गुड़े 10 की पावर 10 की पावर कितना लिखेंगे आप देखिए अभी तक बाई और भाग रहा था तो हम लोग जो पावर थी वो माइनस में लगा रहे थे अब आप यह देखिए यह जो दसमलो है यह यहां से उठके इस तरह भाग रहा मतलब लिफ्ट साइड में जाना चाहरा है लिफ्ट साइड में गया हुआ है तो जो पावर होगी वो प्लस में लग जाएगी 10 की पावर 3 क्योंकि 3 अंकों के बाद यह खिसका है 1,2,3 3 अंकों के बाद खिसक गया है तो यहां पर 10 की पावर 3 लग जाएगी वो प्लस में अगला देखिए चौथा जो है 37.3,5 यहां पर आप देखिए हमेशा जो दसमलो होता है वो पहले अंक के बाद लगता है तो हमने 3.7,3,5 यह लिख दिया गुडे 10 की पावर कितनी करें यह देखिए दसमलो यहां था उठके एक अंक बाद आया है एक अंक खिसका है दसमलो तो 10 की पावर लगेगी 1 जब जो दसमलो होता है वो बाई और भागता है तो जो पावर होती है वो प्लस में लगती है तो यहां पर हमने लिख दिया 3.7,3,5 गुडे 10 की पावर 1 उम्मिद करता हूँ कि यह आपके अच्छे से समझ में आया होगा यह चारो प्रशन आपके समझ में आगे होगे जितने भी 18 प्रशन आपको मैंने बताए उम्मिद करता हूँ सारे प्रशन अच्छे से आपको समझ में आगे कोई भी तुर्टी नहीं होनी चाहिए अब बढ़ते हैं जो आपके लिए विशेश प्रशन हम लाएं हर मॉडल पेपर में नीचे हम एक विशेश प्रशन जरूर पूस्ते हैं यह हम इसलिए पूस्ते हैं कि ताकि आपको भी पता चले कि जो मैंने पिछला पढ़ाया आपने कुछ पढ़ा है आपको कुछ आया कि नहीं आया बैंक खातों के प्रकार कितने होते हैं तीन चार पांच छे क्या उप्सन इन चारों में सही है नीचे में कॉमेंट में जरूर बताएं उमिद करता हूँ यह 18 प्रेशन आपको समझ में आये होंगे वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का निशान जरूर दबा लें ताकि आने वाले सभी वीडियो को नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे क्योंकि सारे सब्जेक्ट डिये लेट, फ़र्ड सेमेस्टर समधित जितने भी सब्जेक्ट हैं सबके हम मॉडल बेपर आपको उपलब्द करा रहे हैं और ये सारे मॉडल बेपर मोस्ट इंपोर्टेट है ओके दोस्तों, उमिद करता हूँ पसंद आया होगा, ऐसे ही मॉडल बेपर पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके घंटे का निशान जरूर दबाले मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत